हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है समास। इसके अंतर्गत हम समास समझेंगे कि समास होता क्या है तथा समास के प्रकार कौन-कौन से होते हैं। इस वीडियो को आप शुरू से लेकर आखिरी तक देखते रहिए और आपको समास समझने में जो भी दिक्कत है सारी हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। तो सबसे पहले देखते हैं आखिर समास होता क्या है। यहाँ पे देखिए, जैसे कठपुतली है, तो कठपुतली में देखिए किस तरीके से पहले तो इसको हम क्या करते हैं, तोड़ते हैं सेंटेंस में, मतलब यानी वाक्य में। देखिए कैसे, काठ की पुतली को क्या कहेंगे, कठपुतली। ऐसे ही हो जाएगा अपना दूसरा, लंबा है उदर जिसका, उसके लिए कहेंगे लंबोदर। तो देखिए इस प्रकार इसकी जो समास की परिभाषा है वो हो जाती है, अनेक शब्दों को आपस में मिलाकर संक्षिप्त करने की प्रक्रिया को समास कहते हैं। तो सिंपल सी बात है, जब बहुत सारे शब्दों को मिलाकर उनको छोटा कर दिया जाता है तो उसके लिए हम क्या कहते हैं, समास। अब यहाँ देखिए, लंबा है उदर मतलब होता है पेट, लंबा है पेट जिसका, किसका पेट लंबा होता है, आप लोगों ने देखा होगा गणपति जी का पेट लंबा माना जाता। तो लंबा है उधर जिसका, उसको सिंपल सा नाम दे दिया गया लंबोदर। काठ की पुतली, जो काठ की जो पुतली बनी है उसके लिए कहते थे कठपुतली। तो इस प्रकार से बड़े यानी बहुत सारे शब्दों को मिलाकर, यानी बड़े से वाक्य को मिलाकर एक छोटा सा बना देना, उसके लिए कहते हैं समास। चलिए इसके आगे समझते हैं। जो समास होता है उसमें देखिए, एक होता है आपका समस्त पद। समस्त पद का मतलब होता है जो समास खुद है। देखिए समास करने के बाद बने शब्द को समस्त पद कहते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है समस्त पद। समास को जब हम दो भागों में बांट दे, जैसे, जैसे आपका लिखा हुआ है, देखिए ये लिखा है नीला गगन, तो जो आगे का नीला है इसके लिए कहेंगे हम लोग प्रथम पद बोल सकते हैं या पूर्व पद बोल सकते हैं, और जो पीछा पीछे का है इसके लिए बोलेंगे उत्तर पद यानी द्वितीय पद। तो इन दोनों को जब मिला दिया जाता है तो क्या बन गया, नील गगन। नील गगन का हो गया समस्त पद, और ये जो अलग अलग है इसके लिए कहेंगे समास विग्रह। समस्त पद को अलग अलग करके जब लिख दिया जाता है तो उसे क्या कहते हैं, समस्त सॉरी समास विग्रह। और जब इन दोनों को आपस में जोड़ दिया जाता है तो उसके लिए कहते हैं नील गगन।
यानी समस्त पद कहेंगे उसके लिए। समास के छह भेद होते हैं। नंबर एक है अव्ययीभाव समास, तत्पुरुष समास, फिर है द्विगु समास, फिर है द्वंद्व समास, फिर है कर्मधारय समास और आखिरी हमारा बहुव्रीहि समास। तो इन छह ही समासों के बारे में हम लोग आगे इस वीडियो में पढ़ेंगे। अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें तथा अभी हमारे वीडियो को लाइक कर दें, अपने फ्रेंडों को शेयर भी करें ताकि उनकी भी मदद हो सके। और इसी तरह के वीडियो आपको इस चैनल पर हमेशा मिलते रहेंगे। आगे देखिए, सबसे पहले देखेंगे हम अव्ययीभाव समास। अव्ययीभाव समास क्या होता है? जिस समास में पहला पद प्रधान या अव्यय होता है, तो इसमें देखो जो पहला पद होता है वो प्रधान, प्रधान का मतलब होता है मुख्य होना चाहिए, वह अव्ययीभाव कहलाता है। इसी क्रम में हम आपको दूसरा और इसकी पहचानने की प्रक्रिया बता दे रहे हैं। इसका जो प्रथम पद होगा वो होगा आपका उपसर्ग। जिस समास में पहला पद उपसर्ग होगा उसे हम अव्ययीभाव समास कहेंगे। देखिए जैसे लिखा हुआ है, यथाक्रम यहाँ पे सब समस्त पद है। देखिए यहाँ पे यथा अलग हो गया, पहला पद है, ठीक है, और यही कैसा है, अव्यय है, ठीक है। तो जिसका पहला पद कैसा होता है, प्रधान, ठीक है, तथा वह कैसा होता है, अव्यय होता है, उसी को कहते हैं अव्ययीभाव समास। अब दूसरा हमने बताया जिसका प्रथम पद कैसा होता है, उपसर्ग होता है। अब दूसरा देखिए, देखिए ये लिखा प्रतिफल, तो ये प्रति है, फल बाद में है, प्रतिफल यानी पहला पद है जो वो कैसा है, देखिए यहाँ पे उपसर्ग है। तो जिस समास का पहला पद उपसर्ग होगा उसके लिए भी कहेंगे अव्ययीभाव समास। आगे देखते हैं तत्पुरुष समास। जिस समास का दूसरा पद प्रधान होता है, मतलब हमारा जो समास होगा उसका पहला पद गौण पद होगा और दूसरा पद होगा वो प्रधान होगा, ठीक है, उसके लिए तत्पुरुष समास कहते हैं। और तत्पुरुष समास के कई प्रकार भी हैं जिनके बारे में हम अभी समझेंगे। तो देख देखिए जैसे लिखा है देशभक्ति, अब यहाँ पे लिखा हो देश के लिए भक्ति। अब देखिए कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, पद है जो प्रधान किसे कहते हैं, कैसा पद प्रधान होता है। तो आप यहाँ पे देखिए देशभक्ति है, यहाँ पे देश की बात हो रही है या भक्ति की बात हो रही है। यहाँ पे आप बार बार इस शब्द को बोल के देखिए किसकी बात हो रही है। यहाँ पे देश की बात नहीं हो रही, देश की भक्ति की बात हो रही है। तो जो दूसरा पद है उसकी बात हो रही है। तो जिसकी बात हो रही है, जिसके बारे में हम चर्चा कर रहे हैं, वही पद प्रधान कहलाता है। देखिए यहाँ पे देश की बात नहीं हो रही, देशभक्ति। हमारा देखिए सबसे ज़्यादा प्रेशर कहाँ जा रहा है, देशभक्ति पर, इसीलिए भक्ति क्या है, प्रधान है। तो इससे हम लगा सकते हैं यहाँ पे कौन सा समास है, तत्पुरुष समास है।
ठीक है, अब इसके कितने भेद होते हैं? तत्पुरुष समास के छह भेद होते हैं। देखिए, इस समास में कर्म कारक की विभक्ति को का लोप होता है। सबसे पहले देखो इसमें लिखा हुआ है कर्म तत्पुरुष समास। देखो, देखिए जी कितने प्रकार होते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले इसको समझने के पहले कुछ और भी जानना, कारकों के बारे में जानना पड़ेगा। चलिए उनके बारे में समझते हैं पहले। देखिए, सबसे पहले आपको यहाँ पे समझना पड़ेगा। देखिए यहाँ से शुरू होता है तत्पुरुष समास। कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण, इस तरीके से छः हो जाते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। अब आपको याद क्या रखना है इसमें, जी याद रखना है कर्म का जो विभक्ति चिन्ह होता है, ये विभक्ति चिन्ह है को। जब को का लोप होगा तो वो कौन सा होगा? कर्म तत्पुरुष समास। से का लोप होगा तो वो करण होगा, करण तत्पुरुष समास। के लिए का लोप होगा तो वो होगा संप्रदान तत्पुरुष समास। तो इस तरीके से वो आपको एक और याद रखनी है, इनकी विभक्तियाँ, ये प्रथम हो गई, ये द्वितीय हो गई, ये तृतीय हो गई। तो हमारी द्वितीय से शुरू होता है, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ, पंचम, षष्ठ और सप्तम तक। तो ये आपको याद करना पड़ेगा। इसके बाद हम देखते हैं आगे। तो देखिए इस समास में कर्म कारक की विभक्ति को का लोप होता है। देखिए अभी हाल हमने पढ़ा है कर्म कारक की विभक्ति क्या होती है। देखिए ये लिखा है कर्म की जो विभक्ति है वो क्या है, को। कर्म कारक है जो, इसकी विभक्ति को है, को यहाँ पे समाप्त हो जाएगी। देखिए किस तरीके से समाप्त होगी। इसमें लिखा है यश प्राप्त। अगर इसका हम विग्रह करेंगे तो इसका अर्थ होगा यश को प्राप्त। यश को प्राप्त मतलब तीन शब्दों को यदि हमने आपस में जोड़ दिया तो वो क्या बन गया, यश प्राप्त। तो काय का लोप हो गया इसमें, को का लोप हो गया। और को का आएगा था हमारा कर्म का, तो इसलिए हम क्या करेंगे इसे कर्म तत्पुरुष समास, इस तरीके से हो जाएगा जी। अगला देखिए हमारा दूसरा तत्पुरुष समास देखिए करण का, और उसी के पहले और उदाहरण देख लीजिए गगनचुंबी। देखिए गगन को चूमने वाली इमारतें होती हैं जो गगन को चूमने वाली। देखिए यहाँ पे को का लोप हो गया, गगनचुंबी हो गया। यहाँ है वन गमन, वन को गमन, यहाँ को का लोप हो गया। तो इसलिए ये कौन सा समास हो गया हमारा, ये हो गया हमारा कर्म तत्पुरुष समास। इसके बाद देखिए आगे का करण। अब हम आते हैं करण तत्पुरुष। ये हमारे तीसरा, तीसरी विभक्ति होती है। इस समास की पहचान यह है कि इसमें चरण कारक की विभक्ति से अथवा द्वारा का लोप होता है। अभी हाल हमने विभक्ति बताई, जो करण की विभक्ति है वो देखिए कौन सी है।
देखिए करण की विभक्ति क्या है? से या द्वारा भी होती है इसकी विभक्ति। तो इसके लिए देखिए ये लिखा है रोग पीड़ित, इसका मतलब हो गया रोग से पीड़ित। तो देखिए ये से जो विभक्ति है ये खत्म हो रही है, यहाँ पे रोग पीड़ित हो गया, इसलिए कौन सा है? कर्ण तत्पुरुष समास। तो आपको याद रखना है कि जो समस्त पद होगा उससे पहले जो पद थे उनमें से विभक्ति का लोप होगा, जैसे को का, से का, तो जी आपको विभक्तियाँ याद करनी पड़ेंगी, इससे बड़ी आसानी से आप इसको समझ पाएंगे। तो तत्पुरुष समास का हमारा दूसरा हो गया कर्ण तत्पुरुष समास। ठीक है, अब जैसे यहाँ पे देखिए और वाल्मीकि रचित, इसका मतलब क्या हो गया? वाल्मीकि द्वारा रचित, तो द्वारा का समाप्त यहाँ पे लोप हुआ है, इसके समस्त पद में कर्ण कारक की विभक्ति द्वारा का लोप हुआ है। तो इस तरह से हमारा वो क्या हो जाएगा? कर्ण तत्पुरुष समास। अब संप्रदान, अब संप्रदान की विभक्ति क्या होती है? के लिए। देखिए संप्रदान की विभक्ति जो होती है वो होती है के लिए, ये लिखा के लिए। अब इसके लिए का क्या हो जाएगा? लोप। तो वहाँ पे हम क्या समझ जाएंगे? संप्रदान तत्पुरुष समास है। इसके लिए हम संप्रदान की जगह क्या बोल सकते हैं? चतुर्थ विभक्ति का भी बोल सकते हैं। देखिए यहाँ पे अनाथालय, इसका मतलब हो गया अनाथों के लिए, देखो ले ली के लिए गायब हो गया, अनाथों के लिए आलय, तो के लिए का यहाँ पे क्या हो गया? लोप। तो अनाथों के लिए आलय को सीधा सा बोल दिया अनाथालय, तो क्या हो गया यहाँ पे? संप्रदान तत्पुरुष समास हो गया यहाँ पे। अब अपादान, अपादान का मतलब बताया था से, जब कोई चीज़ कहीं से अलग हो जाती है तो वहाँ पे से का लोप होता है। देखिए ऋण मुक्त मतलब ऋण से क्या हो गया? वो मुक्त हो गया, अलग हो गया, से विभक्ति यहाँ पे अपादान यानी अलग हो गया, अपादान तत्पुरुष समास होगा यहाँ पे। अब संबंध, संबंध में आपने देखा होगा काकी के रारी रे लिखा होगा वहाँ पे, देखिए सम, संबंध में ये लिखा का, तो जो संबंध है वहाँ पे संबंध आएगा जिसमें वो तत्पुरुष, बस याद रखना, लेकिन इसमें पद होगा जो दू, दूसरा ही प्रधान होगा, इसमें का की के का लोप होगा। देखिए ये लिखा है यमुना तट, इसका मतलब क्या हुआ? यमुना का तट, यमुना का तट को सीधा का खत्म करके क्या बोल दिया? यमुना तट। दीनों के नाथ, इसको क्या बोल दिया? दीनानाथ। राजा की सभा, उसे बोल दिया राजसभा। तो काय का लोप हुआ यहाँ पे? का का के के की का, या इसलिए यहाँ पे कौन सा समास है हमारा? संबंध तत्पुरुष समास।
आगे देखिए, आखिरी बचा हुआ है हमारा अधिकरण तत्पुरुष समास। इसमें विभक्ति में होते हैं मैं यहाँ पर, इस पे अधिकरण से यहाँ पे समझ सकते हैं अधिकार होता है। देखिए यहाँ पे आप पर बीती, पर है, आप पर जो बीती है उसके लिए हम क्या कहेंगे? आप बीती। देशवासी, देश में जो निवास करता है, देश में, यहाँ ये नहीं कहेंगे देश का वासी, देश में, तो यहाँ पे मैं विभक्ति का लोप हुआ, सीधा कह दिया देशवासी। तो इस तरीके से जो हो जाएगा कौन सा? अधिकरण तत्पुरुष समास। इसके बाद हम अपना पढ़ेंगे द्विगु समास। ये बहुत सरल है द्विगु समास, बहुत ही आसान है। इसमें जो प्रथम पद होता है वो कोई संख्या होगा, बस आप समझ जाना कि यह कौन सा समास है, यह द्विगु समास है। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आ रहा है त्रिभुज, मतलब तीन भुजाओं वाला, तो जो गिनती कौन सी आ गई? तीन। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि जिस भी समास में पहला पद कोई संख्या होगा उसके लिए हम कहेंगे द्विगु समास। आगे देखिए, अब आएगा द्वंद्व समास। द्वंद्व से मतलब होता है कि आपस में लड़ाई झगड़ा, लेकिन यहाँ पे द्वंद्व होगा कैसा? विलोम शब्दों का। जिस समास में एक दूसरे के विलोम शब्द होंगे वहाँ समझ जाना द्वंद्व समास है। और एक और होता है इसमें संयोजक चिन्ह यानी योजक चिन्ह भी लगा होता है। अब देखिए किस तरह से जीवन मरण, देखो बीच में संयोजक चिन्ह भी लगा हुआ है और साथ में ये आपस में एक दूसरे के कैसे हैं? विलोम शब्द। तो जहाँ पर ऐसा होगा वहाँ पर क्या होगा? हमारा द्वंद्व समास। देखिए यहाँ पे बहन भाई, दिन रात, आपस में विलोम शब्द भी हैं और बीच में क्या लगा हुआ है? योजक चिन्ह। यहाँ पे हम समझ जाएंगे कौन सा समास है हमारा, द्वंद्व समास। तो इस तरह हम समझ सकते हैं द्वंद्व समास क्या होता है। देखिए आगे देखिए कर्मधारय समास। अब इसमें हमें एक बात का याद रखना है, जो शब्द हमारे दो होते हैं, इसमें लिखा हुआ है विशेषण और विशेष्य। मतलब जिस सम, जिस समस्त पद के दोनों पदों में विशेषण और विशेष्य, उपमान और उपमेय का संबंध होता है, वहां पर क्या होता है? कर्मधारय समास। तो आपको इतना समझना है कि जो आगे का प्रथम पद होगा वो कैसा होगा? विशेषण। विशेषण मतलब होगा जो दूसरे शब्द की विशेषता बताएगा, इस शब्द की विशेषता बताएगा जो विशेष्य होगा। तो देखिए किस तरह है, चंद्र बदन, यानी बदन, बदन की क्या, देखो यहाँ पे बताया गया चंद्रमा के समान बदन, तो बदन की क्या विशेषता बताएगी? चंद्रमा के समान। तो आगे का जो शब्द होगा वो क्या होगा? वो विशेषण होगा, और पीछे के शब्द की क्या बताएगा? विशेषता। यानी जो प्रथम पद है वो द्वितीय पद की क्या बताएगा? विशेषता। वहां पे क्या होता है? वहां पे होता है हमारा कर्मधारय समास। इसके बाद आता है हमारा बहुव्रीहि। अब बहुव्रीहि में क्या होता है, इस इस समास में कोई भी पद, ना प्रथम ना द्वितीय, कोई भी प्रधान नहीं होता, कोई तीसरा प्रधान होता है। मतलब सिंपल सा है कि इस, इसमें जो समास होगा उसमें जो शब्द होंगे वो किसी तीसरे के बारे में बात बताएंगे। देखना किस तरह से, चक्रधर यानी चक्र को धारण करने वाला। अब देखो इनमें से किसी की विशेषता नहीं बताई जा रही, यहाँ पे विशेषता सीधी किसकी बताई जा रही है, यहाँ पे मतलब इनके बारे में कुछ नहीं बताया जा रहा है। चक्र को कौन धारण किए हुए, श्री कृष्ण भगवान। तो देखिए यहाँ से कोई मतलब नहीं है, बात किसकी की गई, तीसरे व्यक्ति की, यानी श्री कृष्ण भगवान जी की। इस तरह नीलकंठ, तो ना नील की बात, नीला की बात होगी ना, देखो यहाँ पे लिखा नीला है कंठ जिसका, नीला की बात नहीं हो रही ना कंठ की बात हो रही, यहाँ सीधी सी बात किसकी होगी, शिव शंकर भगवान की। तो जहाँ पे ना प्रथम पद की कोई प्रधानता होगी ना द्वितीय पद की प्रधानता होगी, किसी तीसरे पद की, वहाँ पे होगा हमारा बहुव्रीहि समास। अगर फ्रेंड्स हमारा वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो इसको अभी सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल आइकन भी जो सब्सक्राइब बटन के साइड राइट साइड में होता है उसको भी दबाएं, ताकि जब भी हम इसी प्रकार की लेटेस्ट वीडियो अपलोड करें आपको समय पर जानकारी मिल सके।